हाँ जी, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बढ़िया होंगे, मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। आज फिर से हाजिर हैं आपके बीच में एक शानदार सी 1000 स्क्वायर फीट की यूनिट लेकर, जो कि होने वाली है Bombay Hospital के पास। Facing होने वाली है ईस्ट, 20 बाय 50 का होने वाला है डायमेंशन। एक लग्जरी सेगमेंट जो कि होने वाला है three B H K fully furnished with family set out terrace garden gazebo. एक एक चीज देखने लायक है, एक एक इस प्रॉपर्टी के हाईलाइट देखने लायक है, मटेरियल से लेके सारी चीज़ें, इवन इसकी जो Location है वो भी काफ़ी ज़बरदस्त ली हुई है। सबसे पहले करते हैं इसका स्टार्ट फ्रंट से और देखते हैं पूरी प्रॉपर्टी किस तरीके से बनाई है। और मैं दावा करता हूं ये प्रॉपर्टी आपको पसंद आने वाली है। करते हैं इसके फ्रंट एलिवेशन से स्टार्टिंग। तो सबसे पहले देखेंगे इसका फ्रंट एलिवेशन, क्योंकि कोई भी घर की जान उसका फ्रंट एलिवेशन ही होता है। सामने की तरफ एक बड़ा सा एलिवेशन G+2 का हमें देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले अगर बात करें नीचे की तो आपको दो चीज़ें देखने मिलेगी। एक देखने मिलेगा आपको यहाँ पर एक्सपोज कंक्रीट देखने को मिलेगा, उसी के पास नेचुरल ब्रिक देखने को मिल जाएगा। यहीं से हम हमारे फर्स्ट फ्लोर की तरफ चलें तो वहाँ पे हमें प्लांटेशन के साथ पीवीसी शीट देखने को मिलेगी, जहाँ पे सिलेंडर लाइट्स दिए हुए हैं और उसी के ऊपर हमें फिर से एक्सपोज कंक्रीट देखने को मिल जाएगा, जिससे कि जो हमारा एलिवेशन है काफ़ी ज़्यादा सुंदर बन जाता है। इसी के साथ सबसे बड़ी समस्या आती है वो आती है रोड की, कि रोड कितना चौड़ा है घर के सामने। तो यहाँ पर 9 मीटर वाइड रोड यानी कि 30 फीट की रोड है, जिससे कि दो बड़ी गाड़ी आपके घर के बाहर आराम से खड़ी आप कर सकते हो। उसी के साथ साथ यहाँ पे 5 फीट का पेवर ब्लॉक दिया हुआ है, जिससे कि एक गाड़ी हम यहाँ पर भी खड़ी कर सकते हैं। और ब्यूटी बनाने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हो ऑलरेडी प्लांटेशन किया हुआ है, जिससे कि जो घर के सामने का हमारा एलिवेशन है काफ़ी ज़्यादा सुंदर हो जाता है। इसी के बाद चलें अंदर की तरफ तो यहाँ पे हमारे पास जो चौड़ाई होने वाली है हमारे मेन गेट की, ये 9 फीट की होने वाली है। और उसी के साथ अगर बात करें गेट की, एमएस का स्ट्रक्चर दिया हुआ है, उस पर एचपीएल की शीट हमें देखने को मिल जाएगी, जिससे कि सामने का जो फ्रंट है हमारे मेन गेट का वो काफ़ी ज़्यादा सुंदर खूबसूरत बन जाता है। और उसी के साथ एचपीएल शीट जो है ये वाटर प्रूफिंग होती है, जिससे कि आपके गेट पर कभी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। उसी के साथ इसमें चार चांद लगाती है इसके गेट लैंप, जो आपको 3 गेट लैंप देखने को मिल जाएंगे, जो हमारे दिए हैं रियल टाइल पर, यहाँ पर आपको वो देखने को मिल जाएगा। और यहीं से चले अंदर की तरफ तो यहाँ से स्टार्ट होता है हमारा घर, जहाँ पे हमें 9 बाय 16 की एक बड़ी Parking देखने को मिल जाएगी। इंडिविजुअल वाटर टैंक यहाँ पर देखने को मिलेगा, इंडिविजुअल बोरिंग वहाँ पर देखने को मिलेगी। इसी के साथ ऊपर की तरफ देखने मिलेगी हमें पीवीसी शीट, जहाँ पे सिलेंडर लाइट्स हमें देखने को मिलने वाली हैं।
इसी के साथ एलिवेशन और खूबसूरत कैसे हो, तो जो हमने हमारे एलिवेशन में देखा है ये वही यहाँ पर मटेरियल यूज़ किया हुआ है। एक्सपोज कंक्रीट यहाँ पर लगाया हुआ है, एक्सपोज फिनिश भी इसे हम बोल सकते हैं, जिससे कि आपका जो सामने का एलिवेशन है काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत हो जाता है। इसी के बाद यहाँ से चले आगे की तरफ तो ये पोर्शन होने वाला है हमारा एज अ फॉयर, जो एक अच्छे बड़े साइज़ के साथ है। यहाँ पे हम प्लांटेशन कर सकते हैं, ऑलरेडी यहाँ पर प्लांटेशन किया है, उसके अलावा भी हम यहाँ पे हमारे काफ़ी सारे गमले वगैरह आराम से लगा सकते हैं। इसी के ऊपर की अगर बात करें तो यहाँ पे पीवीसी शीट हमें देखने को मिलेगी सिलेंडर लाइट्स के साथ, जिससे कि हमारे फ्रंट एलिवेशन से ये वाला जो पोर्शन है काफ़ी ज़्यादा सुंदर हो जाता है। इसी के साथ स्टार्ट होता है हमारा घर, जहां से ये होने वाला है हमारा मेन गेट। बात करते हैं सबसे पहले पैनलिंग की, तो ये वीनियर पैनलिंग हमें यहाँ पर मिलने वाली है। और गेट अगर मैं इसका आपको दिखाऊं तो एक खूबसूरत गेट हमें इस प्रॉपर्टी पे देखने को मिलने वाला है। वीनियर फिनिश डोर ये होने वाला है, बीच में आपको टेक्सचर देखने को मिलेगा, डिजिटल लॉक इस पर आपको देखने को मिल जाएगा। और खोलकर चलें अंदर की तरफ तो स्टार्टिंग में जो आएगा ये हमें यहाँ पर मिलने वाली है प्रॉपर रियल टाइल, जो एक अच्छा ग्रेस हमें यहाँ पर दे रही है एंट्री के टाइम पर। चलें यहीं से अंदर, तो अंदर आते से ही सबसे पहले एंट्री होगी हमारी हमारे लिविंग रूम में। लिविंग में जैसा कि मैंने आपको बताया था फुल्ली फर्निश्ड यूनिट ये होने वाला है और अभी तक हमने काफ़ी सारे फुल्ली फर्निश्ड यूनिट देखे हैं, बट अभी तक जो यूनिट हम देखने वाले हैं, जो आज यूनिट हम देखने वाले हैं, ये काफ़ी हटके होने वाला है। जिस डिज़ाइन पे इसको बनाया है एक ऐसा डिज़ाइन है जो आपको हमेशा फ्यूचरिस्टिक देखने को मिलेगा। एंट्री होते से यहाँ पर हमें एल शेप में हमारा लिविंग में सोफ़ा मिल जाता है। सोफे के साथ यहीं पे हमारी सेंटर टेबल होने वाली है। इसी के साथ अभी तक हम लोगों ने पीछे की वॉल पर ज़्यादातर वॉलपेपर देखा है, बट यहाँ पर मार्बल टेक्सचर किया हुआ है कि जब आप इसे हाथ लगाओगे, फील करोगे तो एकदम शाइनी है और काफ़ी अच्छा फील ये दे रहा है। इसी के साथ यहाँ पर आपको आर्टिफैक्ट्स और दोनों साइड रोज गोल्ड ग्लास के साथ आपको लैंप्स देखने को मिल जाएंगे, जिससे कि आपकी जो पीछे की वॉल है वो काफ़ी ज़्यादा सुंदर हो जाती है। और वॉलपेपर यहाँ पर नहीं है, जिससे कि टेक्सचर है तो ये काफ़ी रिच फील आपको देता है। इसी के साथ आगे की तरफ चलें तो यहाँ पर हमारे पास ब्लाइंड दिए हुए हैं, जो आपको हम ओपन करेंगे तो यहाँ से हमारे पास वेंटिलेशन के लिए प्रॉपर विंडो होने वाली है, जो आपके लिविंग में फ्रंट साइड से काफ़ी अच्छा वेंटिलेशन आपको देंगे। ईस्ट Facing प्रॉपर्टी है तो मॉर्निंग से लेकर इवनिंग तक वेंटिलेशन काफ़ी अच्छा होगा, बट मॉर्निंग टाइम में वेंटिलेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको देखने को मिलने वाला है। इसी के साथ अगर बात करें तो हमारे सोफे के जस्ट सामने की तरफ हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा हमारा एलईडी पैनल, जो काफ़ी खूबसूरती से बनाया हुआ है। बात करें अगर दोनों साइड पैनल्स की तो ये माइका में दिए हुए हैं, बीच में आपको वापस से टेक्सचर देखने को मिलेगा। इसी के साथ वापस से साइड में माइका फिनिश, वायरिंग सारी कंप्लीट की हुई है। नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो कंप्लीट पीयू किया हुआ है, जिससे कि जो ग्रेसनेस है वो काफ़ी अच्छी लग रही है और कलर कॉम्बिनेशन जो है इस टेक्सचर के साथ काफ़ी अच्छा मैच खा रहा है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो सारे कलर काफ़ी ब्राइट लिए हुए हैं, काफ़ी अच्छे हैं। एक पॉजिटिविटी जो है वो आपके कलर से ही आती है। इसी से आगे की तरफ हम बढ़ें तो लिविंग को हम पीछे छोड़कर यहाँ पर आएँ तो ये पोर्शन होने वाला है हमारा प्रॉपर डाइनिंग एरिया। यहाँ पर एक डाइनिंग अभी आना बाकी है, बट छः लोगों का डाइनिंग काफ़ी आसानी से लग सकता है और अगर हम चाहें तो उसको आठ में भी हम कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि स्पेस हमारे पास काफ़ी ज़्यादा बड़ा दिया हुआ है। अब इस डाइनिंग से यहीं से हमें देखने को मिलेगी हमारी डबल हाइट जो ऊपर शैंडिलियर के साथ दी है, क्योंकि डबल हाइट अभी काफ़ी ट्रेंडिंग में है, बट अगर उसे और खूबसूरत तरीके से बनाए तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने में आता है। डबल हाइट के साथ अगर बात करें इस वॉल की तो ये वॉल कंप्लीट टेक्सचर में लिया हुआ है। इस पर आप देख सकते हो सर्कल्स लिए हुए हैं, लाइट के प्लेसमेंट इसके हिसाब से किए हुए हैं। ऊपर की तरफ भी अगर आप देखोगे तो लाइट के प्लेसमेंट्स जो है सर्कल के अंदर किए हैं कि जब आप वॉल को दूर से देखते हो तो ये वॉल काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत देखने में आती है। इसी के साथ बात करें मंदिर की तो मंदिर का जो प्लेसमेंट लिया हुआ है वो आपको देखने में लगा इस तरफ। यहाँ पर इसलिए क्योंकि नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन जो है वो यहीं पर आएगी, तो मंदिर का प्लेसमेंट आपको यहाँ पर दिया है। ये आपको जो पीछे की तरफ आप देख रहे हो ये होने वाला है एमडीएफ पे टेक्सचर यहाँ पर लिया है, दोनों साइड आपको टेक्सचर देखने को मिलेगा, बीच में प्रोफाइल लाइट हो जाएगी और यहाँ पे हमारा मंदिर का जो सेटअप है वो कंप्लीट किया हुआ है। उसी के साथ हमने Parking से जो दो विंडो देखे थे वो ये होने वाले हैं, एक हमारे इस साइड राइट साइड होने वाला है, एक लेफ्ट साइड जो भी ब्लाइंड लगे हुए हैं, बट ये आपको प्रॉपर नेचुरल सनलाइट और वेंटिलेशन दे सकते हैं। यहाँ पे एक अच्छे बड़े विंडोज में प्लेस किए हुए हैं। इसी के साथ यहाँ से आगे की तरफ हम बढ़ें तो हमारा किचन स्टार्ट होता है। यहाँ पर आपको दो लैंप देखने को मिलेंगे जो दोनों साइड आपको देखने को मिल जाएंगे और यहीं से एक प्रॉपर किचन का स्पेस जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। आगे की तरफ हम आए तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग चाहते हैं कि हमारा किचन थोड़ा बड़ा हो, साइज में बड़ा हो और उसमें हम काफ़ी आसानी से काम कर पाएँ। तो जैसे ही आप एंट्री लोगे सबसे पहले किचन में हमें दो प्लेटफॉर्म देखने मिलेंगे, जो कि एक मेन प्लेटफॉर्म है, उसी के साथ एक हमारा यहाँ पर ड्राई प्लेटफॉर्म है। इसमें अब इसका जो पार्टीशन किया हुआ है कि यहाँ पर हमारा मेन जो गैस है वो यहाँ पर आ सकता है। इसी के साथ ड्राई प्लेटफॉर्म पर मिक्सी, माइक्रोवेव वगैरह हमारे इस तरफ प्लेस हो जाएंगे। यहाँ पर हमारे पास सिंक दिया हुआ है जिसके भी फिटिंग्स पूरे होना बाकी है। नीचे आपको टेंडम बॉक्सेस देखने को मिलेंगे और अगर बात करें मटीरियल की तो मटीरियल आपको यहाँ पर पीयू देखने को मिलेगा एमडीएफ पे, जो काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रहा है और इस तरीके से आपको सॉफ्ट क्लोज ये किचन आपका होने वाला है। इसी के साथ ऊपर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी आपको पीयू देखने को मिलेगा, यहाँ पर प्रोफाइल और ये पीयू आपको देखने को मिल जाएगा। और नीचे की तरफ अगर बात करें तो ये प्रॉपर कॉर्ड्स आपको यहाँ पर दिया हुआ है। कोई भी घर हम देखते हैं तो उसमें मटेरियल देखना हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि हमारा काफ़ी सारा पैसा हम हमारे घर लेने में लगाते हैं तो मटेरियल की नॉलेज होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। इसी के साथ यहाँ पर एक फ्रिज का बड़ा स्पेस दिया हुआ है, जैसे आजकल डबल डोर जो फ्रिज चल रहे हैं तो यहाँ पर आप काफ़ी आसानी से वो लगा सकते हो। सोलह एम्पियर का सॉकेट जो है यहाँ पर पीछे की तरफ दिया हुआ है और हाइट का यहाँ पर कोई इशू नहीं होने वाला है। उसी के साथ फ्लूट माइका इस तरफ आपको देखने मिलेगा, जो पीयू किया हुआ है एमडीएफ पे ये पीयू किया है जो काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रहा है। यहाँ पर आपको प्रोफाइल देखने को मिल जाएंगे और नीचे भी काफ़ी सारा स्पेस है।
जहाँ पे हम काफ़ी सारा सामान हमारा रख सकते हैं। तो इस तरीके से हमारा एक किचन होने वाला था। और बात करें अगर इस तरफ तो हमारे ड्राई प्लेटफॉर्म के नीचे भी हमारे पास काफ़ी सारा स्टोर दिया हुआ है, जो कि सॉफ्ट क्लोज में है, यानी कि हमारे किचन में कोई भी कमी हमें स्टोर की नहीं होने वाली है। बात करें अगर ऊपर की तो फॉल सीलिंग जो है काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव देखने में आ रही है। और यहीं से अगर हम चलें तो ये हमारा होने वाला है वॉश एरिया, जहाँ पर हमें ग्लास डोर दिए हुए हैं। खोलकर चलें तो इस तरीके से हमारा यहाँ पर होने वाला है वॉश एरिया, जो एक अच्छी बड़ी स्पेस आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। अगर बात करें सेपरेशन की तो यहाँ पर हमारा वॉशिंग मशीन सेपरेशन जो है एक साइड हो जाएगा, यहाँ पर नल और उसके लाइट फिटिंग्स यहाँ पर आ जाएगी, वहीं से ड्रेन हो जाएगा। इसी के अलावा इस तरफ हमारे पास फिर से स्पेस है जहाँ पर हमारा नल वगैरह सेटअप हो सकता है और हम हमारे वॉश एरिया को काफ़ी आसानी से यूज़ कर सकते हैं। दिन के टाइम में ओटीएस के लिए वेंटिलेशन कैसे रहेगा वो यहीं से आप ऊपर की तरफ देख सकते हो, जिससे आपका जो वेंटिलेशन है वो काफ़ी आसानी से आपके घर में अच्छी नेचुरल सनलाइट जो है आपके घर में काफ़ी आसानी से एंटर हो सकती है। इसी के बाद यहाँ से चलते हैं हम हमारे फर्स्ट ग्राउंड फ्लोर के बेडरूम में, जो कि हमें नीचे वाले फ्लोर पर देखने को मिलेगा। बट उसके पहले जो अभी तक हम लोगों ने घर में देखा है, जनरली बेसिक प्लानिंग देखी है, तो यहीं पर जब हम किचन से निकलें तो स्टेयर के नीचे हम लोग रेगुलर बेसिस पर देखते हैं जो स्टेयर पार्ट को पैक कर देते हैं। बट यहाँ पर आपको एक छोटा आर्टिफिशियल ग्रीन ग्रास के साथ गार्डन दिया हुआ है, जहाँ पर हम बैठ सकते हैं, एक अच्छा एक व्यू हमारे लिविंग में देख सकते हैं। जब डाइनिंग पे हम लंच या डिनर के लिए बैठेंगे, हमारा कोई गेस्ट आएगा तो जो व्यू देखने को मिलेगा स्टेयर के नीचे वाले पार्ट का, वो इस तरीके से देखने को मिलने वाला है। इसी के साथ चलें यहाँ से तो यहाँ पर होने वाला है हमारा कॉमन वॉशरूम और ग्राउंड फ्लोर का एक बेडरूम, जो एक सेपरेट पोर्शन दिया है। हम चाहें तो यहाँ से कर्टन से इस पोर्शन को सेपरेट भी कर सकते हैं। इसी के साथ चलें ग्राउंड फ्लोर के पहले वॉशरूम में, जो कि कॉमन होने वाला है। तो यहाँ पर आपको बात करें पैनलिंग की तो ये मिलने वाली है ब्लैक ग्रेनाइट में, डोर होगा माइका का और वॉशरूम काफ़ी लग्जरी होने वाली है। अगर हम बात करें वॉशरूम की तो इसका डिज़ाइन आप देखो, एक काफ़ी लग्जरी फील यह वॉशरूम आपको दे रहा है। सीलिंग तक टाइल लिए हुए हैं। उसी के साथ अगर बात करें टाइल के तो आठ फीट तक इसके टाइल लिए हुए हैं। उसी के साथ यहाँ पर एक आपको मिरर देखने को मिल जाएगा। टेबल टॉप वॉश बेसिन यहाँ पर आएगी, नीचे आपको उसमें वैनिटी देखने को मिल जाएगी, जो आपके वॉशरूम की वैनिटी भी काफ़ी लग्जरी बनाई हुई है। उसी के साथ यहाँ पर आपका शॉवर सेक्शन प्लान होगा, यहाँ पर आपका ड्राई पोर्शन और वॉश बेसिन का एक स्पेस आपको यहाँ पर पूरा सेटअप दिया हुआ है। एक अच्छा बड़ा स्पेस आपको वॉशरूम में देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ पीछे की अगर बात करें तो यहाँ पर मुगलई टाइल दी हुई है, जिससे कि आपकी जो वॉशरूम है काफ़ी ज़्यादा शानदार और काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाती है। इससे निकल कर चलें तो ये होने वाला है हमारा ग्राउंड फ्लोर का एक बड़ा बेडरूम। बात करें तो पैनलिंग की है माइका से, माइका डोर ये होने वाला है। और खोलकर चलें अंदर की तरफ तो एक बड़ा और शानदार बेडरूम। और हम लोग अधिकतर देखते हैं कि जब मकान खाली होता है या हम लोग खाली बेडरूम के वीडियोस जब बनाते हैं या देखते हैं तो हमको लगता है कि यार हम इसमें कोई भी चीज़ रखेंगे तो बेडरूम पैक हो जाएगा। बट यहाँ आप देख सकते हो एक अच्छी साइज़ के साथ ये बेडरूम होने वाला है। छः बाय छः का बेड यहाँ पर लग चुका है। साइड स्टूल्स दोनों लगे हुए हैं, दोनों साइड पीछे की तरफ वॉल मोल्डिंग्स मिलेंगी जहाँ पे एक आर्टिफैक्ट है, बट अगर आप चाहो तो फैमिली का भी एक फोटो फ्रेम यहाँ पर हम लोग लगा सकते हैं। इसी के साथ बात करें वार्डरोब की तो मेल फीमेल वार्डरोब यहाँ पे ऑलरेडी प्लान किए हुए हैं। और वार्डरोब की अगर बात करें क्वालिटी की तो ये पूरा पीयू में दिया हुआ है, जिससे ये काफ़ी ज़्यादा शानदार और स्मूथ हो जाता है। यहाँ पर हमारे पास आर्टिफैक्ट स्पेस है, जिससे अच्छे खासे आर्टिफैक्ट्स हम यहाँ पर जमा सकते हैं। पीछे की अगर बात करें तो ये भी पूरा पीयू में लिया हुआ है, जिससे कि कलर कॉम्बिनेशन अगर हम देखें तो काफ़ी अच्छे से हाईलाइट हो रहा है। इसी के बाद बात करें कि भाई हमने स्टडी है, हमें बैठ के हमारा ऑफिस का कुछ काम करना है, तो उसके लिए यहाँ पर आपको प्रॉपर स्पेस दिया है। आपका स्टडी और उसका स्टोर यहाँ पर कंप्लीट किया हुआ है। इसी के साथ आपको शेल्फ्स दिए हैं जहाँ पे हम बुक्स और हमारे आर्टिफैक्ट्स जो हैं वो इस तरीके से प्लेस कर सकते हैं, जो कि अभी ऑलरेडी किए हुए हैं। एक बड़ा सा किंग चेयर आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। और बात करें अगर इस रूम के वेंटिलेशन की, तो वेंटिलेशन आपको यहाँ से प्रॉपर आपके वॉश एरिया से देखने को मिल जाएगा। बड़ा विंडो, दो ग्लास पैनल, एक मॉस्किटो नेट के साथ लिया हुआ है, जिससे कि आपके इस रूम में सनलाइट और वेंटिलेशन दोनों प्रॉपर तरीके से बने रहेंगे। अब बात करते हैं टीवी, तो यहाँ पर आपके बेड के जस्ट अपोजिट साइड पे यहाँ पर आपको वॉल टेक्सचर किया हुआ है, जहाँ पे आपका टीवी काफ़ी आसानी से बड़ा पचहत्तर इंच का टीवी भी आप यहाँ पर लगा सकते हो। नीचे की तरफ आपको पीयू देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपके पास स्टोर है, जिस पे आप यहाँ पर सामान अपने डेली बेसिस का न्यूज़पेपर वगैरह सारी चीज़ें आराम से रख सकते हैं। इसी से निकलकर अब चलते हैं हम हमारे फर्स्ट फ्लोर के रूम पे, बट वहाँ पर हमें क्या-क्या मिलेगा वो हम सारी चीज़ देखेंगे। ये भी देखेंगे कि भाई ये प्राइस, ये कंस्ट्रक्शन, ये सारे रेट किस रेट में होने वाले हैं। बट उसके पहले एक बार आप ग्राउंड फ्लोर का कंप्लीट टूर ले लीजिए, फिर हम फर्स्ट फ्लोर, उसके बाद सेकंड फ्लोर पे जहाँ पे हमारा फैमिली सेट आउट, और इसका सेट आउट मैं आपको बता दूं काफ़ी ज़्यादा लग्जरी होने वाला है, काफ़ी ज़्यादा यूनिक होने वाला है। हाँ जी, ग्राउंड फ्लोर का आपने टूर लिया और उम्मीद करता हूँ आपको ये पसंद आया होगा और काफ़ी लग्जरी यूनिट है, पसंद आने वाली यूनिट ये होने वाली है। इसी के साथ अब चलते हैं यहाँ से हम हमारे फर्स्ट फ्लोर पर, बट उसके पहले आपको एक चीज़ बताऊँ, हम लोग यूजली देखते हैं मकान में एक डबल हाइट, यहाँ हमें दो डबल हाइट देखने को मिलने वाली है। जो हमने पहले डाइनिंग से देखा था एक डबल हाइट वो थी, और एक किसी के साथ लिविंग से भी एक डबल हाइट हमें देखने को मिल रही है, जो काफ़ी ज़्यादा शानदार तरीके से बनाई हुई है। उसी के बाद एक एक चीज़ इस घर में हाईलाइट करने जैसी है। अगर हम वॉल क्लॉक भी देखें तो वो भी काफ़ी सही तरीके से यहाँ पे लगाई हुई है। जैसे कि वॉल क्लॉक अगर आप देखो तो यहाँ पर जो हाईलाइट की हुई है एक्सपोज फिनिश के साथ पीछे आपका वॉल क्लॉक को हाईलाइट किया, जिससे कि उसके कलर के साथ वो वॉल भी जो है काफ़ी अच्छी हाईलाइट हो रही है।
इसी के बाद चलें यहाँ से हम हमारे फर्स्ट फ्लोर पर, तो ये होने वाला है हमारा टेरेस पार्ट। टेरेस पार्ट को आप कैसे ज़्यादा सुंदर बना सकते हो वो हम यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले जो हमारे स्टेयर हैं, ये अगर हम बात करें इस मटेरियल की तो ये फुल बॉडी टाइल यहाँ पर ली हुई है और उसी के साथ ये अगर आप ऊपर तक देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रही है, जिसमें प्रोफाइल लाइट आपको इसके नीचे देखने को मिलने वाली है, जिसका जो रिफ्लेक्शन है वो आप डाउन में देख सकते हो। इसी के साथ एमएस के रेलिंग यहाँ पर हमें दिए हुए हैं। एमएस का इस पर रेलिंग होने वाला है, जिसका कलर कॉम्बिनेशन आपकी फुल बॉडी टाइल से मैच करता है। और यहाँ पर जो हम देख रहे हैं एसएस पे पीवीटी कोटिंग ये किया हुआ है, जिससे कि आपको जो स्टेयर पार्ट है काफ़ी ज़्यादा शानदार और एक टर्न शेप में है, जो काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा फील हमें ये दे रहा है। 1000 Sq Ft पे इस तरीके की प्लानिंग बहुत ज़्यादा रेयर है, बट ये काफ़ी लग्जरी यूनिट होने वाली है। जैसे ही ऊपर की तरफ हम बढ़ेंगे तो ये जो पेंट आप देख रहे हो, जो हमने बाहर हमारे फ्रंट एलिवेशन में बात किया था, वही होने वाला है। एक्सपोज कंक्रीट ये किया हुआ है, या इसको हम एक्सपोज फिनिश भी बोल सकते हैं, जहाँ पे हमें आर्टिफैक्ट्स देखने को मिल जाएंगे। इसी के बाद ऊपर की तरफ चलें तो एक बार एक बार यहाँ से ऊपर का जो व्यू देखोगे वो काफ़ी ज़्यादा शानदार लगने वाला है। ऊपर एक शैंडिलियर फिर से प्लेस किया हुआ है, जिससे कि आपका नीचे से लेके ऊपर तक का व्यू काफ़ी ज़्यादा सुंदर हो जाता है। जैसे ही हम ऊपर हमारे फर्स्ट फ्लोर पर आएंगे तो यहाँ से देखने को मिलने वाली है हमें डबल हाइट, और डबल हाइट के साथ यहाँ पर का एक लैंडिंग, जहाँ पर लाइट के अरेंजमेंट्स काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रहे हैं। और जो हमने नीचे से हमारी डबल हाइट देखी थी, अगर आप देखो तो मोल्डिंग्स के साथ डबल हाइट पे जो सर्कल्स लिए हैं वो पूरा पैनल मैच करता हुआ आपको देखने को मिलेगा। शैंडिलियर एकदम उसका फिटिंग में दिया है, जिससे कि जो आपके मोल्डिंग्स और आपका शैंडिलियर काफ़ी अच्छे से मैच हो जाता है। इसी के बाद इस फ्लोर पे जो हमें देखने को मिलने वाला है, फ्रंट साइड में देखने को मिलेगा फैमिली सेट आउट और बैक साइड में देखने को मिलेगा एक बड़ा मास्टर बेडरूम। बात करें पहले बेडरूम की तो पैनलिंग आपको देखने मिलेगी माइका में। माइका का डोर ये होने वाला है। खोल के चले अंदर की तरफ तो एक अच्छा बड़ा स्पेस हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे ही रूम में एंटर करेंगे तो सबसे पहले देखने को मिलेगा एक बड़ा छः बाय छः का बेड जो कि पैक रखा हुआ है। इसी के साथ दोनों तरफ साइड स्टूल्स जहां पर हमें आर्टिफैक्ट्स देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ पीछे की तरफ एक विंडो देखने को मिल जाएगी, जिससे कि हमारी नेचुरल सनलाइट, प्रॉपर वेंटिलेशन आपको इस रूम में मिलता रहेगा। उसी के पीछे की जो वॉल है इसको पूरा हाईलाइट कलर में लिया हुआ है, जिससे कि इस वाले रूम का जो कलर है काफ़ी ज़्यादा शानदार हो जाता है। और यहीं से अगर आप बात करें ऊपर की तो फॉल सीलिंग एकदम डिफरेंट स्टाइल में ली हुई है, सीओवी लाइट्स के साथ प्रोफाइल लाइट का अरेंजमेंट आपको उसमें देखने को मिलने वाला है। बेड के दोनों साइड आपको साइड स्टूल्स देखने को मिल जाएंगे जो काफ़ी सही डिज़ाइन में लिए हैं और उसी पर आपको आर्टिफैक्ट्स देखने को मिलने वाले हैं। इसके बाद अधिकतर जगह हम लोग देखते हैं वॉलपेपर, बट आपको यहाँ पर एक भी वॉलपेपर देखने को नहीं मिलने वाला है। इवन आप देखोगे तो वॉल पे मोल्डिंग्स लिए हुए हैं, आर्टिफैक्ट्स लिए हैं।
नेचुरल कलर के साथ इस रूम को रखा हुआ है, जिससे कि पूरा सिंपल और सूदिंग ये रूम आपको लगने वाला है। इसी के जस्ट बाद बात करें तो बेड के पैरेलल साइड हम यहाँ पर देखेंगे तो ये हमारा होने वाला है टीवी पैनल। इस वॉल को भी उसी कलर में रखा है जो बेड के पीछे हमारे बेड हेड की जो वॉल थी उसमें डिजाइन किया हुआ है। और नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो हमें मिलेगा ये माइका मिलने वाला है मार्बल फिनिश में, जो काफ़ी सही तरीके से लगाया हुआ है। इसमें हम हमारी डेली यूज़ की जो चीज़ें हैं जैसे कि इस रूम का न्यूज़पेपर वगैरह, रिमोट्स वगैरह, वो इसमें हम ईजिली रख सकते हैं। इसी के बाद हम लोग चाहते हैं कि भाई हमारे रूम में एक ड्रेस निकले, बेडरूम में बेड सेट हो जाए, टीवी, एसी सारी चीज़ सेट हो जाए, स्टडी भी प्रॉपर रहे, तो यहाँ पर हमारा स्टडी का पूरा अरेंजमेंट किया हुआ है। ऊपर की अगर बात करें तो ये टॉप, इस पर हमें वापस से मार्बल फिनिश माइका देखने को मिलने वाला है। एक प्रॉपर सा चेयर हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। सॉकेट्स यहाँ पर सारे दिए हैं कि अगर हमें हमारा कंप्यूटर या हमारा लैपटॉप ऑपरेट करना हो, कुछ बैठ के पढ़ना हो, और यहीं से एक फिक्स्ड विंडो दिया हुआ है जिससे कि हमारा नीचे का जो व्यू आने वाला है वो हमारे मंदिर का, और मंदिर के पास में जो दो विंडोज़ लिए हैं वहाँ से हमारे Parking का पूरा व्यू हमें यहाँ से देखने को मिल जाएगा। इससे कि अगर हमें हमारे घर में नीचे नहीं जाना है तो यहाँ से बैठ के भी हम इस रूम से हमारे घर की नीचे मॉनिटरिंग कर सकते हैं। इसी के बाद अब चलें हम हमारे ड्रेस एरिया में, तो ये ड्रेस एरिया जो है हमारा इधर लिया हुआ है, जिसपे इसको अगर आप देखो तो पैनलिंग जो है पीयू से की है, बीच में फ्रॉस्टेड ग्लास आपको देखने को मिल जाएगा। और एक काफ़ी सही कॉन्सेप्ट है ये, एक थीम जो है काफ़ी डिफरेंट लग रही है, जिससे कि गेट देखने में काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रहा है। और देखें तो प्राइवेसी जो है आपके ड्रेस और बाथरूम से आपके बेडरूम की कंप्लीट प्राइवेसी आपको देखने को मिल जाती है। खोलकर चलें अंदर की तरफ तो अंदर क्या-क्या होने वाला है इस पिटारे में वो अब हम यहाँ पर देखने वाले हैं। जैसे ही अंदर आएंगे तो सबसे पहले एक बड़ा स्पेस आपको यहाँ देखने को मिलेगा। टाइल पूरे घर में ढाई बाई पाँच के यूज़ किए हैं, जिससे कि जॉइंट्स जो है वो कम देखने को मिलेंगे। बट यहाँ पे जो स्पेस है काफ़ी ज़्यादा बड़ा स्पेस लिया है। इसमें अगर बात करें वार्डरोब्स की तो काफ़ी सही तरीके से डिज़ाइन करे हैं। एक साइड मेल फीमेल वार्डरोब आप कंसीडर कर सकते हो। ऊपर की तरफ हमें ओवर स्पेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर अगर हम लोग तो जैसे होते हैं भाई फटाफट रेडी हुए, बट हमारे घर में जो लेडीज़ होती हैं उन्हें रेडी होने के लिए काफ़ी सारा टाइम लगता है। तो यहाँ पर आराम से वो बैठ के एक बड़े से मिरर के सामने काफ़ी आराम से रेडी हो सकते हैं। पीछे की तरफ अगर बात करें तो इस मिरर के पीछे प्रोफाइल लाइट का अरेंजमेंट किया हुआ है, जिससे कि आप कलर देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट हो रहा है। और ये जो रूम है हमारा ड्रेस एरिया है, काफ़ी सही तरीके से डिज़ाइन, काफ़ी स्पेशियस डिज़ाइन ही किया हुआ है। ऊपर की तरफ हमें कोव लाइट्स देखने को मिल जाएंगे और फॉल सीलिंग देखने को मिलने वाली है। ये होती है हमारी ड्रेस की बात। अब बात करते हैं कि यहाँ पर एक गेट और ये दिया हुआ है, ये किस चीज़ का होने वाला है। ये वॉशरूम का गेट नहीं है, ये होने वाला है हमारी बैक साइड के बेडरूम की Balcony, और Balcony काफ़ी सही तरीके से डिज़ाइन की हुई है। पैनलिंग माइका में की है, माइका डोर ये होने वाला है। खोलकर चले अंदर की तरफ तो हम लोग अधिकतर चाहते हैं कि भाई हमारे घर में ग्रीनरी काफ़ी ज़्यादा हो, तो जैसे ही आप इस पोर्शन में आएंगे यहाँ पे आपको बैक साइड के बेडरूम की Balcony देखने को मिलेगी।
प्रॉपर प्लांटेशन देखने को मिलेगा और नेचुरल सनलाइट कैसे आएगी उसके लिए आपको ओटीएस देखने को मिलेगा जो टफन ग्लास से पैक किया हुआ है। इसी के बाद यहीं से एक विंडो जो आपके बेडरूम साइड में दी है, जिससे कि नेचुरल सनलाइट जो है वो आपके बेडरूम में सीधा एंटर कर सकती है। तो ये थी बैक साइड के बेडरूम की एक शानदार सी बालकनी। निकले बालकनी से तो भाई सारी चीज़ देखी, बट बाथरूम कहाँ है? तो बाथरूम होने वाला है ये ब्लैक ग्रेनाइट से चौखट बनाई है, माइका डोर ये होने वाला है। और चले अंदर की तरफ तो बाथरूम नो डाउट काफ़ी लग्जरी ये होने वाली है। एंट्री लेते से हमें फील आएगा एक्सपोज फिनिश का, बट ये टाइल यहाँ पर प्रॉपर टाइल दिया हुआ है, नीचे चेक स्टाइल आपको देखने को मिल जाएगी। और हम लोग चाहते हैं कि हमारा जो वॉशरूम है वो काफ़ी लग्जरी हो, तो यहाँ पर आपको एक लग्जरी वॉशरूम दिया हुआ है, जिसमें अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपके पास नीचे वैनिटी होने वाली है, ऊपर टेबल टॉप वॉश बेसिन यहाँ पर आने वाली है, बड़ा सा मिरर थ्री लाइट्स के साथ, जिसमें आप आराम से रेडी हो सकते हो। और अगर हमारा वॉशरूम काफ़ी अच्छा हो तो वॉशरूम में टाइम हमारा काफ़ी ज़्यादा स्पेंड हो जाता है। निकले यहाँ से और अब चलते हैं हम हमारे फर्स्ट फ्लोर के फ्रंट साइड, जो कि होने वाला है हमारा प्रॉपर सेट आउट, जो आप सामने की तरफ देख सकते हो। ये एक मिरर गेट इसमें दिया है। थ्री बी एच के का फुल्ली फर्निश्ड यूनिट ये है, बट अगर आप चाहो तो इस फैमिली सेट आउट को हम कन्वर्ट भी कर सकते हैं हमारे गेस्ट बेडरूम में या चिल्ड्रन बेडरूम में। यहाँ पर आपको देखने मिलेगा ग्लास डोर, चौखट इसकी पूरी बनाई है ब्लैक ग्रेनाइट में। खोलकर चलें अंदर की तरफ तो अंदर आते से इस वाले रूम का पूरा फील एकदम चेंज होने वाला है। यहाँ पर आपको दो सोफ़ा सेट देखने को मिलेंगे, जहाँ पे छः लोगों की सिटिंग काफ़ी आसानी से बन जाएगी। बीच में आपको सेंटर टेबल देखने को मिलने वाली है और यहाँ पर वॉल टेक्सचर के साथ वॉलपेपर देखने को मिल जाएगा। ऊपर की अगर बात करें तो फॉल सीलिंग काफ़ी अट्रैक्टिवली है, कोव लाइट्स और प्रोफाइल लाइट का कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेगा। और यहीं से अगर हम देखें तो सिटिंग के बाद जब हमारे फैमिली सेटआउट में कोई बैठेगा तो एंटरटेनमेंट कैसे हो उसके लिए यहाँ पर प्रॉपर आपके पास स्पेस दिया है कि आप अपना बड़ा एलईडी यहाँ पर प्लेस कर सकते हो। नीचे आपको ड्रॉज देखने को मिल जाएंगे और ये सारा काम पीयू पे किया हुआ है, जिसका फिनिश काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रहा है और एक काफ़ी रिच फील ये दे रहा है। नीचे जो हमने लिविंग में डबल हाइट देखी थी, वो डबल हाइट आपको इस तरफ से देखने को मिलने वाली है। जो तीन बड़े ग्लास आपको देखने मिल रहे हैं वो यहाँ से आपको डबल हाइट देखने को मिल जाएगी। एक अच्छा बड़ा सेटआउट आपकी फैमिली के लिए कि भाई कोई अपना बेडरूम डिस्टर्ब करना नहीं चाहता हो तो यहाँ पर बैठ के आप अपने फैमिली के साथ चिट चैट आराम से कर सकते हो। इसी के साथ ये जो कर्टन्स आप देख रहे हो ये होने वाली है आपकी फ्रंट साइड की बालकनी। दो बड़े कर्टन्स नेट उस पर आपको देखने को मिलने वाली है। खोलें तो बाहर का नज़ारा आप यहाँ से देख सकते हो। जब इस टाइप का नज़ारा हमें हमारे घर में देखने को मिलता है तो एक फीलिंग वाकई में आती है कि कोई एक लग्जरी लिविंग हम लोग ले रहे हैं।
ग्लास पैनल यहाँ देखने को मिलेगा, उसी के साथ मॉस्किटो नेट आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। सेफ्टी के लिए यहाँ पर देखने को मिलेगा आपको पूरा आयरन फ्रेम, जो कि एक साइड फिक्स्ड और एक साइड मूवेबल है कि अगर कभी हम घर से बाहर जाएं तो ये लॉक करके हम हमारी सेफ्टी इंश्योर कर सकते हैं। बाहर की तरफ आएँ तो एक बड़ी बालकनी हमें यहाँ पर देखने को मिलने वाली है, जो कि चार लोग हमारी बालकनी में काफ़ी आसानी से बैठ सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। इसी के बाद ऊपर की तरफ पीवीसी और सिलेंडर लाइट्स हमें देखने को मिल जाएगी। एक अच्छा स्पेस है कि अगर हम बालकनी में वॉक करना चाहें तो यहाँ पे हम आसानी से वॉक कर सकते हैं। और ये प्लांटेशन जो है ये हमारे ही फ्रंट साइड एलिवेशन में जो हमने देखा था वही ये होने वाला है। तो इस तरीके से ये फ्रंट बेडरूम की एक बड़ी बालकनी जो थी वो होने वाली थी। अब चलते हैं यहाँ से हम हमारे सेकंड फ्लोर, जहाँ पे होने वाला है हमारा एक बड़ा मास्टर बेडरूम। उसके साथ जो हम बात कर रहे थे सेट आउट की, जो काफ़ी यूनिक तरीके से डिज़ाइन करा है, जिसमें पेंट्री भी आपको मिलने वाली, वो देखेंगे। बट उसके पहले एक बार आप फर्स्ट फ्लोर का कंप्लीट टूर ले लीजिए। ग्राउंड फ्लोर देखा, फर्स्ट फ्लोर देखा और ये प्रॉपर्टी ऐसी कि अभी तक आपको पसंद आ गई होगी। बट अगर अभी भी नहीं आई है तो एक लास्ट बेडरूम जो काफ़ी ज़्यादा लग्जरी होने वाला है, अब हम वो देखने वाले हैं। चलते हैं यहाँ से हम हमारे सेकंड फ्लोर की तरफ। जो हमने नीचे देखा था फुल बॉडी टाइल, वही हमें यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। एमएस के स्टेयर रेलिंग जिस पर पीवीटी कोटिंग आपको इस पर देखने को मिल जाएगी। जैसे ही ऊपर आए तो ये आप वॉल देख सकते हो जो हमारे ग्राउंड फ्लोर से चली आ रही है, ये एकदम टर्न शेप ले रही है, जिससे कि यहाँ पर जो फील है काफ़ी ज़्यादा शानदार आता है। और ऊपर की तरफ आएँ तो यहाँ पे हमें प्लांटेशन देखने को मिल जाएगा जो कि आर्टिफिशियल लिया हुआ है। यहाँ पर हमें हमारे आर्टिफैक्ट्स देखने को मिल जाएंगे। और जैसे ही ऊपर आएंगे तो एक और स्पेस जो हम हमारे ग्राउंड फ्लोर से देख रहे थे वो शैंडलियर यहाँ पर फॉल सीलिंग के साथ देखने को मिलेगा, जो काफ़ी ज़्यादा शानदार व्यू आपको देता है। और यहीं से अगर हम नीचे की तरफ देखें तो यहाँ से हमारा जो गार्डन है वो देखने को मिलने वाला है। यानी कि जब हम यहाँ पे खड़े होकर हमारे नीचे ग्राउंड फ्लोर पे देखेंगे तो वो जो फील है वो भी काफ़ी ज़बरदस्त होने वाली है। इसी के बाद चलें ऊपर तो इस फ्लोर पे हमें दो चीज़ देखने को मिलेगी। एक हमारा फ्रंट साइड का बेडरूम और बैक साइड में हमारा एक शानदार सा सेट आउट। सेट आउट देखेंगे लास्ट में, पहले देखते हैं बेडरूम, और आपको मैं बता दूं इस पूरे घर में हर एक चीज़ बहुत ज़बरदस्त है, बट उससे ज़्यादा ज़बरदस्त ये बेडरूम होने वाला है। चले अंदर की तरफ तो इस वॉल पे आपको देखने मिलेंगे मेटल आर्ट्स, जो यहाँ पर देख सकते हो। और यहाँ पर होने वाला है हमारा लास्ट थर्ड बेडरूम, जो कि पैनलिंग इसकी वापस से माइका में की है, माइका डोर ये होने वाला है। और इस चीज़ को मैं बोलूँगा खुल जा सिम सिम, क्योंकि ये जो रूम है इसकी जो थीम है वो काफ़ी ज़्यादा शानदार होने वाली है। जैसे ही अंदर आएंगे तो इस रूम में आप देखोगे कलर कॉम्बिनेशन बहुत प्यारे तरीके से यूज़ किए हुए हैं। बेड, बेड हेड और उसके साथ जो कलर है वो ऊपर की सीलिंग आप एक बार देखो, कोव लाइट्स के साथ ली हुई है, बट सीलिंग काफ़ी अट्रैक्टिव लग रही है। इसी के साथ बात करें अगर सिट आउट की, तो बेड के जस्ट साइड में हमारे साइड स्टूल्स और साइड स्टूल के साइड में हमारे पास एक अच्छी बड़ी सिटिंग यहाँ पर दी हुई है, जहाँ पर दो लोग आराम से बैठ सकते हैं। अगर हम चाहें तो सोफ़ा भी यहाँ पर लगा सकते हैं, चेयर्स हटाकर सेंटर टेबल होने वाली है। और यहाँ पर आप देखो एक बार इस नज़ारे को, जो रूम का इंटीरियर किया है वो काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। इसी के साथ बात करें इस वॉलपेपर की, तो यहाँ से आपका सीलिंग बहुत सुंदर हो जाता है। बात करें बेड के पीछे साइड, तो यहाँ पे आर्टिफैक्ट्स के साथ आपको वॉल मोल्डिंग्स और लैंप्स देखने को मिल जाते हैं। इसी के बाद अगर बात करें इसके सामने हमारे एलईडी पैनल की, तो वो भी वॉल मोल्डिंग्स के साथ आपको देखने को मिल जाएगा। और नीचे हमारे पास जो स्पेस है ये कंप्लीट पीयू में डिज़ाइन किया हुआ है और ये थीम हमारे सीलिंग से इस पर ली हुई है, जिससे कि आपका जो रूम कंप्लीट कंप्लीट और बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट हो जाता है। सारी चीज़ यहाँ पर होने के बाद अब हम मिस करेंगे हमारा ड्रेस। तो ड्रेस हमारा होने वाला है यहाँ पर। ड्रेस में चलने के पहले हम चलते हैं हमारे फ्रंट साइड की बालकनी में, जिससे कि इस बेडरूम को पूरा कंप्लीट कर देते हैं। इतने सुंदर बेडरूम में अगर बालकनी ही इसकी सुंदर ना हो तो कैसे चलेगा। गेट खोलें तो यहाँ पर हमें सबसे पहले एक ग्लास पैनल देखने को मिलने वाला है, उसी के साथ एक मॉस्किटो नेट, और यहाँ पर होने वाला है हमारा आयरन फ्रेम जो आपकी सेफ्टी के लिए ज़रूरी है। खोल कर आएँ तो ये होने वाली है हमारी बालकनी, जो यहाँ पर दो लोग इस रूम के काफ़ी आसानी से बैठ सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। बड़ा सा प्लांट आपको आपकी बालकनी में देखने को मिलने वाला है। ऊपर पीवीसी शीट देखने को मिलेगी सिलेंडर लाइट्स के साथ। और बात करें अगर इसकी सेफ्टी के, तो यहाँ पर प्रॉपर एमएस का हैवी आयरन यहाँ पर लिया हुआ है, जो राफ्टर यहाँ पर दिया है उसी पर टफन ग्लास तीन स्टड्स पे ये लगाया हुआ है। और इसी के साथ यहाँ पर हमारे एलिवेशन में जो हमने देखा था वो एक्सपोज फिनिश हमें यहाँ पर देखने को भी मिलने वाली है। इस तरीके से हमारी जो बालकनी है वो कंप्लीट होती है। और यहाँ से चलें आगे की तरफ तो ये वाला पोर्शन था हमारा ड्रेस का, जो काफ़ी सुंदर लग रहा है। बीच में फ्रॉस्टेड ग्लास आपको देखने को मिलने वाला है। खुलकर चलें आगे की तरफ तो ये होने वाला है हमारा कंप्लीट ड्रेस का सेटअप।
जैसे ही आप अंदर आओगे तो हम चाहते हैं हमारे ड्रेस में स्पेस काफ़ी ज़्यादा हो, जैसा कि हमने हमारे फर्स्ट फ्लोर पर भी देखा था। यहाँ पर हमारे पास काफ़ी सारे वार्डरोब्स हैं, यहाँ पर साइड में हमें आर्टिफैक्ट स्पेस देखने को मिलने वाली है और उसी के बाद पीछे की तरफ एक बड़ा सा मिरर देखने को मिल जाएगा जहाँ पे हम आसानी से तैयार हो सकते हैं। हमारे पास स्पेस है जहाँ पे हम हमारा कॉस्मेटिक यहाँ पर रख सकते हैं। सारी चीज़ों की स्पेस जो है आसानी से निकाली है और एक बड़ा ड्रेस जो है यहाँ पर रेडी किया हुआ है। तो इस तरीके से हमारा ड्रेस कंप्लीट होता है और उसको चार चांद लगाती है इसकी कोव लाइट्स, जिससे कि जो फोकस है हमारे इस ड्रेस एरिया में काफ़ी अच्छे से आ रहा है। इसी के साथ यहाँ पर इससे अटैच होने वाली है हमारी वॉशरूम। बात करें अगर पैनलिंग की तो ये करी है ग्रेनाइट में, माइका का डोर होने वाला है और ये वॉशरूम भी काफ़ी लग्जरी आपको देखने को मिलने वाली है। जैसे ही अंदर आएंगे तो यहाँ पर आप एंटर लेते से मैट फिनिश टाइल देखने को मिलेगी, जो एक काफ़ी शानदार थीम में ली हुई है। ग्लॉसी टाइल आपको आपके चारों तरफ देखने को मिलने वाली है। आठ फीट तक का टाइल लिया हुआ है। बीच में मुगलाई टाइल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, जो एक हाईलाइटर पॉइंट हो सकता है। इसी के साथ हैंगिंग शॉवर और सारे फिटिंग्स अभी आना बाकी हैं। यहाँ पे होने वाला है शॉवर सेक्शन, यहाँ होगा ड्राई पोर्शन और इसी के जस्ट अपोजिट में इस तरफ हमें देखने को मिलने वाला है हमारा एक शानदार सा वैनिटी रूम, जहाँ पे हमारे पास स्पेस है हमारी वैनिटी के लिए और ऊपर आएगी हमारी वॉश बेसिन एक बड़े से मिरर के साथ, जिससे कि आपका जो वॉशरूम है काफ़ी सही तरीके से डिज़ाइन हो जाता है। इसके बाद अब चलते हैं हम यहाँ से निकल के हमारे सेटआउट की तरफ, जिसकी बात हम काफ़ी देर से कर रहे हैं। उसमें ऐसा क्या नया है, तो उसमें नया ये होने वाला है कि अभी तक की ये एक ऐसे सेटआउट होने वाली है जो हमने किसी भी हमारे वीडियोस में या प्रोजेक्ट में नहीं देखी है। बेडरूम से निकलेंगे, जब हम हमारे इस वाले फ्लोर पर आए थे तो हमने बात की थी कि फ्रंट साइड बेडरूम और बैक साइड में हमारा सेटआउट होने वाला है। तो यहाँ पर पैनलिंग की है इसकी माइका से, माइका डोर ये होने वाला है। खोलकर चलें तो अब एक बार आप नज़ारा यहाँ से टेरेस का देखिए जो काफ़ी ज़्यादा शानदार होने वाला है। जैसे ही निकल कर आएंगे तो नीचे की तरफ आपको यहाँ पे मैट फिनिश टाइल देखने को मिलने वाली है, जिससे कि आपके पाँव की पकड़ बनी रहे बारिश में भी। और जो हम बात कर रहे थे सेटआउट की, वो होने वाला है इस तरीके से। अधिकतर जगह हम लोग ऊपर शीट देखते हैं, बट यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ पूरा टफन ग्लास देखने को मिलेगा। एमएस से ये पूरा सेटआउट बनाया हुआ है। चार लोगों की सेटिंग कंप्लीट की हुई है, चार सीट्स, एक सेंटर टेबल, आराम से बैठ के हम यहाँ पे टी कॉफ़ी एंजॉय कर सकते हैं, फैमिली के साथ बैठ के चिट चैट कर सकते हैं। एक ग्रीनरी का अच्छा फील हम यहाँ पे ले सकते हैं। आपको आपके दोनों साइड प्लांटेशन देखने को मिलेगा। आपका सेटआउट भी जो है वो एक कंप्लीट ग्रीनरी से घिरा हुआ है, जैसे कि जब आप यहाँ बैठोगे, अपने आर्टिफैक्ट्स यहाँ पे प्लेस करोगे तो एक अच्छा फील आप लोगे। बट अब आप बात करेंगे भाई यहाँ पे खाने के लिए क्या नीचे से किचन से लाएं, तो वो ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आपके पास एक कंप्लीट पेंट्री दी हुई है, आप यहीं पर बना सकते हो और यहीं से आप अपने सेटआउट में सर्व कर सकते हो। ये आपके पास प्रोफाइल्स होने वाले हैं, एक वॉश बेसिन होने वाली है। यहाँ स्पेस आप गैस रख सकते हैं, माइक्रोवेव रख सकते हैं, इंडक्शन रख सकते हैं, जिस भी चीज़ में आप चाहें। और नीचे आपके पास स्पेस है आपका स्टोर रखने के लिए, एक अच्छा बड़ा पेंट्री आपको यहाँ दिया हुआ है। उसी के साथ बात करें तो ये पूरे साइड आपको नेचुरल प्लांट देखने को मिलने वाले हैं, जिससे कि जब आप आपके टेरेस पर बैठोगे तो फ्रेश एयर और एक अच्छा एम्बियंस आपके टेरेस का एंजॉय कर सकते हो। नीचे से जो हमने ओटीएस देखा था वो आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। ग्लास के साथ सैंडविच फॉर्म में इसको लिया हुआ है, टफन ग्लास आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा और नीचे मॉस्किटो नेट कंप्लीट दिया हुआ है, जिससे कि आपका जो एयर फ्लो है वो प्रॉपर बना रहेगा। तो इस तरीके से ये सेटअप होने वाला है जो काफ़ी खूबसूरती से डिज़ाइन करा है। और आपको बता दूं ये पूरी यूनिट 1000 स्क्वायर फीट पे डिज़ाइन करी है, जो एक काफ़ी लग्जरी को डिफाइन करती है, एक अच्छी चीज़ को डिफाइन करती है कि जब आप पैसा खर्चा करते हो तो वो आपका पैसा वर्थ हो कि आपको इस तरीके का एक शानदार सा प्रोजेक्ट देखने को मिल जाए। हाँ जी, आपने प्रॉपर्टी का कंप्लीट टूर लिया और अब तो फाइनली उम्मीद करता हूँ कि प्रॉपर्टी आपको पसंद आ ही गई होगी, क्योंकि ये 1000 स्क्वायर फीट पे इतना शानदार प्लान किया हुआ है कि नो डाउट प्रॉपर्टी पसंद आना बनता है। अगर आप इस प्रॉपर्टी के विजिट्स अपना हमारे साथ प्लान करना चाहते हैं तो दिए हुए नंबर पे कॉल करके हमारे साथ आपके विजिट प्लान कर सकते हैं। अगर आप प्रॉपर्टी के रेट जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पे प्रॉपर्टी की बेसिक डिटेल्स आपको मिल जाएगी विदाउट एनी चार्जेस, वहाँ से आप डिटेल्स देख सकते हो और ऐसी और भी अच्छी अच्छी प्रॉपर्टीज़ के लिए दिए हुए नंबर पे कॉल करके अपना विजिट प्लान कर सकते हो। Instagram पे फॉलो नहीं करा है तो जल्दी से Instagram पे फॉलो कर लीजिए और भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए Facebook पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हो, यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर सकते हो। और आप Indore में कहीं भी घर ढूंढ रहे हो तो आपको एक लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी जो कि गूगल फॉर्म है, आप उसको फिल कर सकते हो, जैसे कि हमारी टीम आपको 24 आवर में कॉल कर लेगी। जब तक के लिए मैं था Search My Property से अविनाश, कैमरे के पीछे सुरेश, मिलते हैं फिर से एक शानदार से वीडियो के साथ।